आपका Suraj Computers में स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे Dell laptop Dell Inspiron fifteen laptop में keyboard कैसे चेंज होता है। आजकल आप देखोगे डेल के लैपटॉप या किसी भी एच पी के, लेनोवो के, सब मोस्टली keyboard internal keyboard आने लगे हैं, जिनके लिए हमें पूरा लैपटॉप खोलना होता था। पहले जो लैपटॉप आते थे वो लैपटॉप आते थे कि keyboard बाहर से ही निकल जाता था, अंदर से स्क्रू होके, पर अब ऐसा नहीं है। अब internal keyboard होते हैं। ये जैसे आप देखोगे इसमें ये internal keyboard है। हमारे पास ये टच स्क्रीन लैपटॉप है जिसका बहुत ही हैवी ड्यूटी लैपटॉप होते हैं, ये गेमिंग मशीन है। तो हम आपको इसमें आपको keyboard कैसे चेंज होगा हम आपको दिखाते हैं। आप यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसमें यहाँ पे आप देखोगे स्क्रूज होते हैं, कुछ छः पाँच छः स्क्रू हैं ये। तो ये सबसे पहले हम ये खोलते हैं, उसके बाद ये कवर खुलता है। ये सब कुछ इंटरनल होता है। इसमें आप देखोगे बैटरी भी इंटरनल होती है इसकी, यहाँ पे स्क्रीन, ये आपका एस एस डी है। तो ये पूरा खुलने के बाद ही पता लगता है, इसमें सब कुछ अंदर ही होता है। जैसा आपने देखा है कि इसमें ये बैटरी भी इंटरनल होती है, यहाँ पे हार्ड डिस्क वगैरह। पहले क्या होता था, मशीनों को एक कवर खोलो तो आपकी रैम भी निकल जाती थी और आपकी एस एस डी भी, हार्ड डिस्क भी निकल जाती थी और बैटरी भी हम बाहर से लगा लेते थे। तो इस प्रकार ये इंटरनल मशीन है। ये बैटरी है इसका, इसके में बैटरी में यहाँ स्क्रूज होते हैं, तो हमने स्क्रू खोला हुआ है, मैं बैटरी निकाल देता हूँ इसकी। ये बैटरी होती है। तो आप देखोगे सारा कुछ ये इंटरनल ही होता है आजकल की मशीनों में। तो इस प्रकार मैं इसको निकाल रहा हूँ। डबल फैन वाली मशीन होती है ये। काम करने से पहले सबसे पहले हमें ध्यान रखना होता है, हमें इंटरनल मशीनों में जो होती है हार्ड बैटरी हटानी होती है सबसे पहले। इस चीज़ का आप पहले ध्यान रखो कि आपको बैटरी सबसे पहले निकालनी होती है। ये डबल फैन होता है, इसमें स्पीकर का वायर कनेक्टर होता है, ये डी सी जैक होता है इस लैपटॉप का।
इस प्रकार हम ये मदरबोर्ड बाहर निकाल लेते हैं। ये हमारा मदरबोर्ड है, ये हमारा बेस होता है, ये टच स्क्रीन होता है। ये इसका पुराना keyboard निकल गया है। अब हम अपना नया keyboard चेंज कर रहे हैं।
तो इसमें ये सारे स्क्रू पे फिटिंग होता है। कुछ keyboard जो आते हैं वो आप देखोगे प्लास्टिक वालों से भी होते हैं, जिनमें हम आयरन लगा के उनके नक्के बनाते हैं। ये स्क्रू फिटेड फिटेड keyboard है जिसमें स्क्रू से टाइट होते हैं। ऐसे keyboard जो आते हैं मोस्टली एप्पल लैपटॉप में आते थे। ये एप्पल की बिल्कुल कॉपी की तरह है, जो जैसे एप्पल में keyboard स्क्रू लगते थे उसी तरह के स्क्रू इसमें आते हैं। आप देखोगे कम से कम भी पचास स्क्रू इसमें लगे हुए हैं keyboard को फिट करने के लिए। ये आप देखोगे हमारा keyboard फिट हो गया है। फिनिशिंग भी आप देखोगे बिल्कुल ओरिजिनल जैसी फिनिशिंग है। इस प्रकार हम फिर मदरबोर्ड फिट करते हैं। क्या होता है आप देखोगे यहाँ हीटसिंक के और फ़ैन के बीच में जो ये गैप होता है इसमें ना धूल मिट्टी भर जाती है, इस वजह से इसको साफ़ कराते रहना चाहिए, जिसमें हम इसको हम सर्विस बोलते हैं। ये इसमें मदरबोर्ड के स्क्रू जो हमने खोले थे वो लगा रहे हैं।
ये फ़ैन होता है, जी पी यू फ़ैन होता है, ये सी पी यू फ़ैन है बड़ा।
जो जी पी यू फैन होता है वो ग्राफिक्स कार्ड के लिए होता है, और जो सी पी यू फैन होता है वो मदरबोर्ड को कूल करने के लिए होता है। तो इसमें दो फैन होते हैं।
एक फ़ैन सी पी यू फ़ैन होता है जो सी पी यू को कूलिंग देता है, और दूसरा फ़ैन जो जी पी यू वाला होता है वो ग्राफिक के लिए होता है, जो ग्राफिक कार्ड लगा होता है। जी पी यू हम ग्राफिक कार्ड को बोलते हैं। Internal keyboard लगाने में काफ़ी टाइम लग जाता है और बहुत सारे स्क्रू खोलने पड़ते हैं, पूरा लैपटॉप खोल के दोबारा पैक करना होता है। अब आप देखोगे हमारा इसमें फिफ्टी परसेंट काम हो चुका है इस लैपटॉप में। अब हम इसको टेस्टिंग करेंगे। अब हम टेस्ट करते हैं अपना keyboard शिफ्ट एफ टेन के साथ। A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U W V X Y Z, one two three seven eight nine ten, complete the task.
ग्यारह बजे मिल जाएंगे, ग्यारह से बारह बजे तो करा देंगे आपको, तो उसी दिन लौटा करके आप बोलेंगे तो लौटा देंगे।
ये हमारा keyboard रेडी हो गया है पूरा। तो इस प्रकार आप देखोगे Suraj Computers internal keyboard कोई भी हो, किसी भी प्रकार का कोई भी keyboard हो, आप Suraj Computers पर सर्विस ले सकते हैं। इस प्रकार हमने आपने देखा वीडियो के माध्यम से टेस्ट भी करते हैं और करके के चेक भी कराते हैं, सारा कुछ होता है। तो Suraj Computers सारे कोई भी internal keyboard हो, कोई भी मेक हो, ये हमने अभी dell laptop में किया है, जो मॉडल था dell inspiron fifteen seven four four eight. तो इस प्रकार Suraj Computers हर तरह के लैपटॉप में, किसी भी प्रकार का कोई भी लैपटॉप हो, कोई भी कंपनी हो, तो Suraj Computers हर तरीके के लैपटॉप में keyboard चेंज करते हैं। आपका internal keyboard हो, एक्सटर्नल हो, कोई भी हो, आप Suraj Computers को सेवा का मौका अवश्य दें। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। Thank you.